तो आज का हमारा टॉपिक है structure से पहले रिमाइट कर लेते हैं कि क्या क्या हम लोगों ने covering कर लिया स्टार्टिंग से बार बता देते हैं हम लोगोंने variables पढ़ लिये data types पढ़ लिये control statements पढ़ लिये like if else for while do while all these then हम लोग ने आरे कवर किया, pointer पड़ लिया, function पड़ लिया, strings पड़ लिया अब इता आपको कहा हमारे सामने structure तो एक बार आपको पहले remind करा देते हैं आरे के बारे में कुछ तो आरे के अगर हम बात करें तो क्या है हमारे हमारा आरे is a collection of similar type of data स्टार्टिंग में आपको बताया था, जब आरे पढ़ा रहे थे उस राइम पर हमने बताया था कि सपच करो आपको दो students के mark से store कराने है तो आप क्या करेंगे, जब तक आप array नहीं जानते थे उस पॉइंट पर आप क्या करेंगे, दो variables create कर लेंगे, m1, m2 मैंने बोला आपको 5 students के mark से store कराने हैं, तो आपने कहा क्या सर, आप 5 variables ले लेते हैं, m1, m2, m3, m4, देनों को करा दिया फिर हमने आपको बोला कि सपच के लिए हमें 1000 students के mark से store कराने हैं तो उस case में problem हो गई, कि या तो हम 1000 variables declare करें, तो बहुत time consuming process हो जाएगा तो उसका solution क्या था हमारा array, कि हम लोगों ने क्या किया, array create कर लिया, एक name दे दिया, contiguous memory locations को, जहां पे 1000 marks store किये जा सके हैं तो आप हम लोग डिसक्स कर रहे हैं, structure के बारे में, structure की जुरूत क्या है, why, why we need structure तो suppose कर हमें पास scenario कुछ ऐसा है, कि हम एक entity है, हमारे पास student, student क्या है, एक entity है, इसके different attributes हो सकते हैं जैसे कि क्या हो सकता है, name हो सकता है, row number हो सकता है, marks हो सकता है, okay, students एक entity है, जिसके आपके तीन attributes है, एक name है, एक row number है, एक marks है और यह तीनों क्या है different types के हैं name किस type का है string type का roll number किस type का है integer type का marks किस type का है float type का अब suppose कि लिए हमें यह information store करानी है तो इस information store करने के लिए हमारे पास दो approach हो सकते हैं एक approach तो हम लोगों ने अलड़ी पढ़ा यह पहला approach क्या है हमारा individual array for each attribute हम क्या करेंगे हर एक attribute के लिए एक अलग-अलग array create करेंगे आम हमें 10 marks store 10 students के name 10 students के information store करनी है हमने 10 students के लिए name नाम का array create कर दिया 10 students के लिए मार्क्स नाम का array create कर दिया दूसरा approach क्या हो सकता है कि use a special data structure ऐसी कोई टेकनिक हो, ऐसा कुछ हो कि हम, एक इसपेसल डेटा इस्ट्रक्चर का यूज्ड कर सकते हैं, तो हम पहले अप्रोच की बात करें, पहले आप्रोच को डिस्कास करें हम लोग अगर तो जैसे कि हम लोग अरण में हम लोगों और सीखा है करते हैं, हमने कह खिया कर ने ये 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 लिए ये बाद इनको रिसीब करने के बाद वापाए इसको कह कर दिया अधिक टिया को स्टुडैंट की परिंट करा दिया इसके बजाए हमेरे पास कितने हैं 50 अच्रिब्यूट्स उस केस में यह क्या penguin की बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी तो अगर बात करेए तो नंबर सट्व्य इंग्रीज होंगे तो हमारे प्रोगाम की कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगी यह तो इस एप्रोप्रोच के साथ यह तो नहीज के साथ यह है कि हम लोग all the array may not be located contiguously in the memory क्या होता है कि array के elements जो हम लोगोंने पहले से पढ़ रखा है कि array elements जब हम कोई array create करते हैं array को declare करते हैं तो जो array के elements होते हैं वो तो contiguous memory locations होते हैं बट अलग-अलग array अगर हमने तीन array create की हैं तो जरूरी नहीं है कि memory में वो contiguous हो तो एक यह problem है सिनारियो के साथ यह domain problems हैं जिसकी वजह से हम लोग क्या use करते हैं structure उच करते हैं तो इन दोनों problem का solution क्या है हमारा कि हम एक अलग से डेटा structure यूज करें जिसका नाम क्या है हमारा structure यह तो बात थी कि जरूरत की क्या बड़ी क्यों पड़ी अब हम बात करते हैं कि structure है क्या what is the structure structure हम लोगों ने पहले भी आपको पढ़ाया था जब हम लोग data types के discussion कर रहे थे उस टाइम पर हमने बताया था कि structure क्या है structure is a user-defined data type structure क्या user-defined data type है to store the collection of different data types okay data type to store the collection of different types different types means कभी में लोग types की बात करते हैं सी language में तो types की बात जब भी करते हैं data types means data types okay बात करते हैं structure के syntax की syntax क्या होता है struct struct name then curly basis start first data type 1 member 1 data type 2 member 2 data type 3 member 3 and so on then curly basis based उसके बाद हम लोग last में क्या लगाते हैं यह semicolon okay where struct is a keyword struct क्या है एक keyword है जो हम लोग ने दिरसत किया था starting में कि there are mainly 32 keywords in C तो उसमें struct क्या आपका एक keyword for example struct employee उसके हमारे पास सपोच करे employee के हमारे तीन attributes है क्या क्या attribute है id name and salary id is a type of int name is a type of care salary is a type of float तो यह employee is employee को इसको हम लोग क्या क्या बोल सकते हैं tag भी बोलते हैं या structure tag बोलते हैं id name and salary these are the structure members structure members भी बोलते हैं और हम लोग इनको structure fields भी बोलते हैं तो दोनों की चीज़े आप यह अलग-अलग books में आपको मिल सकता है कहीं members मिल सकता है कहीं आपको fields मिल सकता है इस तरीके से हम लोग इसको declare करते हैं structure को declare करते हैं okay अगर हम memory representation देखें इस structure का जो हम लोग नहीं employee structure define किया हुआ है declare किया हुआ है यहां पे इसका अगर memory representation आप देखेंगे तो देखेंगे फस्त जो आपकी four bytes होंगी suppose कर यह हम लोग मान लेते हैं कि integer के data type के store करने के लिए हमाई कितने bytes की जूरत हो रही है four bytes की तो पहली जो four bytes होंगे memory के अंदर वो क्या होंगी ID के लिए allocate की जाएंगे next जो आपकी name के कितना size था आपका 20 इसको 10 कर देते हैं 10 तो यह 10 जो आपके next bytes होंगी वो किसके लिए store हो जाएंगे आपकी name नाम के memory के लिए next आपकी जो है क्या salary salary के कितनी bytes आपकी store हो जाएंगी one two three four four bytes store हो जाएंगी तो टोटल अगर हम लोग इसके size की बात करेंगे structure के size की बात करेंगे तो जो इनके individual members का data type होता है उसके storage capacity होती है उन सब का sum होता है तो four bytes for ID 10 bytes for name and four bytes for salary तो टोटल अगर आप employee structure की बात करेंगे तो उसके size कितनी होगी 18 bytes होगी और memory में इसका allocation किस types होगा यह contiguous memory allocation होगा जो कि हम लोग lag कर रहे थे किस case में array के case में array के case में हम लोग क्या कर रहे थे कि जो भी आप बना रहे थे अलग अलग तीन different array बना रहे थे जो first approach हम लोगों यहां पर follow किया था उसमें problem यही थी कि वह जो array होंगे वह contiguous memory location पर हों ऐसा ज़रूरी नहीं है बट एक्स्ट्रक्चर के case में क्या होगा जितने भी इसके field होंगे यह जितने भी members होंगे वह contiguous memory location पर होंगे ओके कि